Assalamu alaikum dear students. Hope you all will be fine inshallah. Stay home, stay safe. Start with slogan अपना स्कूल अपना बच्चा अपना टीचर। मैं Mushtaq Abbasi teacher girls middle school Chitterkote Karnah zone Chamkote. Date ग्यारह छः दो हज़ार बीस। क्लास आज जो हमने ली है एट्थ की सब्जेक्ट साइंस टॉपिक फोर्स और सब टॉपिक इसका इंट्रोडक्शन है। बच्चों, ये आपकी बुक पेज नंबर बुक का पेज नंबर 102 से 105 तक का जो मटेरियल है उसको यहाँ पे ब्रीफ करके मैंने यहाँ एक लेसन बनाया है, जो आपको असाइनमेंट की सूरत पे भी मैं प्रोवाइड करूँगा और यहाँ वीडियो में भी आप अच्छे से इसको लर्न कर सकते हैं। सबसे पहले हमें इस फोर्स का इंट्रोडक्शन, यहाँ पे इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है। In our daily life, we apply force on many objects due to which the object change their objects change their position or shape. जो भी हम रोज़मर्रा में कुछ भी काम करते हैं, we apply force on many objects. बहुत सारी चीज़ों पे हम अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हैं। फोर्स मीन एनर्जी, जिसको हम उर्दू में ताकत कहते हैं। ड्यू टू विच, जिस फोर्स की अप्लाई करने की वजह से objects changes their position and or shape, ये अपनी हालत को, शक्ल को चेंज कर जाते हैं चीज़ें। एग्जाम्पल है, when a football is kicked it moves, when we throw a smash a fully inflated balloon in between our palms it breaks, when a cricket fielder catches the ball it stops. We will study about force and its characteristics. कहता है यहाँ पे तीन एग्जांपल्स इसने दी हैं। जैसे हम एक फुटबॉल होता है, उसको जब एक खिलाड़ी किक करता है तो उसकी हालत वो मुँह मुँह करके यहाँ एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है, ये भी फोर्स है। We throw smash a fully inflated balloon between the palms, जब हम स्मैश लगाते हैं तो it breaks. When a cricket fielders catches the ball it stops, जब क्रिकेट फील्डर कैच कर लेता है एक बॉल को तो उसको स्टॉप करता है, ये भी फोर्स है। इन तीनों एग्जांपल में वो अप्लाई फोर्स। अब हम देखेंगे फोर्स है क्या। A push or pull, a push or a pull on an object is called a force. किसी भी चीज़ को हम खींचते हैं या धक्का देते हैं, किसी भी चीज़ को, उस पर हमारी ताकत लगती है, उसी को हम फोर्स कहते हैं। Push refers to the force which tend to move the objects away from direction of the force applied. Pull refers to that force which tend to move the objects toward the direct towards the direction of the force applied. A force can change the state of an object from rest to motion or vice versa. ये जो पुश है इसके बारे में यहाँ पे ये कह रहा है, जब हम पुश फोर्स अप्लाई करते हैं तो जो हमारी चीज़ें होती हैं वो एक जगह से हरकत करती हैं। जिस साइड से हम इसको फोर्स अप्लाई करते हैं तो वो उस डायरेक्शन में ये चीज़ें मूव करती हैं। अगर हम किसी पुल जो है उसको हम किस तरह रेफ़र, उसका जो फोर्स है ये भी एक किस्म की जिसमें ऑब्जेक्ट्स को हम खींचते हैं अपनी तरफ, उस पर भी उसकी डायरेक्शन भी चेंज हो के फोर्स अप्लाइड होती है। इसी फोर्स की वजह से ऑब्जेक्ट्स चेंज जो होते हैं ये रेस्ट से मोशन में आ जाते हैं। यहाँ पे एग्जांपल्स ऑफ पुश, कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे मैंने पुश की दी हुई हैं, आपको अच्छे से इन फिगर्स को, इन पिक्चर्स को देख के समझ आ जाएगा। पहली पोजीशन है पुशिंग ए डोर ओपन, ये डोर को ओपन करने के लिए धक्का दे रही है ये बच्ची। उसके बाद कहता है man pushing his luggage trolley, एक आदमी अपनी ट्रॉली को धक्का दे रहा है, पुश कर रहा है, फोर्स अप्लाई, यहाँ पे ये पुशिंग, पुश वाली फोर्स अप्लाई करता है। और a man hitting a golf ball, यहाँ पे एक आदमी गोल्फ बॉल को हिट कर रहा है थर्ड एग्जांपल में, ये भी पुशिंग का एग्जांपल है, पुश फोर्स की। उसके बाद नीचे यहाँ पे एग्जांपल ऑफ पुल, तो पुल की क्या एग्जांपल है, ओपनिंग द ड्रावर, यहाँ पे एक ये आदमी अब ड्रावर को ओपन कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद दूसरा है चाइल्ड पुलिंग ए वैगन, ये बच्चा एक वैगन को खींच रहा है, पुल कर रहा है। उसके बाद crane pulling up an object, यहाँ पे क्रेन ने इस गाड़ी को उठाया है, पुल किया हुआ है, ये पुलिंग की एग्जांपल है। उसके बाद यहाँ पे to let force come into play two or more objects must interact with each other. जब हम फोर्स उस वक्त आती है जब दो और दो या दो से ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ। Two or more objects must interact for force to come into play. In the case of a man pulling his luggage trolley, there is interaction between the man and his trolley. तो जब तभी फोर्स अप्लाई होगी जब इन ट्रॉली और इस मैन के दरमियान, इस बच्चे के दरमियान इंटरेक्शन होगी।
The man is applying a push on his trolley to make it move forward. फिर ये जो यहाँ पे ऊपर ये आदमी इस ट्रॉली को तो ये फोर्स अप्लाई कर रहा है। इन दोनों के दरमियान में इसके हाथों से इंट्रैक्शन बना हुआ है। उसके बाद in case of a crane pulling the object there is an interaction between the crane and the object. यहाँ पे भी जो क्रेन पुल कर रही है गाड़ी को तो इनके दरमियान भी इंट्रैक्शन है। The crane is applying force on an object to pull up it. जो क्रेन है ये क्या करती है, फोर्स अप्लाई करती है इस चीज़ को उठाने में। यहाँ पे नीचे here are some more figures we identifying action or pull or pull, push or pull. Push or pull के यहाँ पे हम दो चार एग्जांपल्स देखते हैं। A car is being pushed by a man, यहाँ पे एक कार को धक्का दे रहा है एक आदमी। Girls are pushing one another, girls एक दूसरे को धक्का दे रही हैं, ये इस तरह यहाँ पे एक ये खेल है इसमें। Girls are pulling one another, ये भी एक खेल है, इसमें एक दूसरे की तरफ अपने एक दूसरे को खींच रही हैं ये गर्ल्स। यहाँ पे एक और एग्जांपल है, two teams pulling with equal force, ये इक्वल फोर्स जो है दोनों टीम्स अप्लाई कर रही हैं एक दूसरे की तरफ। तो इस तरह ये फोर्स की एग्जांपल, फोर्स जो है इसमें पुल और पुश जो है इसकी एग्जांपल्स यहाँ पे इस लेसन में आज मैंने आपको थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश की। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में हम यहाँ से आगे चलेंगे। तो इसका ये आप वीडियो भी लर्न कर सकते हैं और मैं आपको इसी के साथ ये असाइनमेंट भी आपकी आईडी पे सेंड करूँगा, आप डाउनलोड करके इसको देख सकते हैं। तो बाकी वस्सलाम, good luck, have a nice day.